Hello students and welcome to your favourite biology class. मेरा नाम मोहम्मद अयूबी है और आज हम लोग जो 11th class का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। हम लोग याद करिए बेटा, लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टार्ट किया था, लास्ट वीडियो में हमने स्टार्ट किया था 11th class का जो थर्ड चैप्टर है plant kingdom, plant kingdom chapter start किया था। और उसमें जो फर्स्ट वीडियो में बेटा हम लोगों ने डिस्कस किया था कि क्लासिफिकेशन, प्लांट जो किंगडम है जिसमें algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm include होता है, उसके डिविजन्स हैं। इस प्लांट जो किंगडम है उसका क्लासिफिकेशन किस तरीके से किया जाता है, क्या बेस है, तो उसमें मैंने बताया था नेचुरल है, artificial system of classification है, नेचुरल है और फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। तो लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस कर लिया था क्लासिफिकेशन। इस वीडियो में बेटा हम लोग डिस्कस करते हैं कि इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है अलगी। ठीक है बेटा, हम लोग स्टार्ट करेंगे आज के टॉपिक में डिवीजन अलगा। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज बताता हूं। देखिए, मैं थैलोफाइटा असल में स्टार्ट करता है। थैलोफाइटा का क्या मतलब होता है, जिससे नाम से समझ में आ रहा है थैलोफाइटा मतलब जिसमें थैलस है। असल में बेटा जब हम थैलोफाइटा की बात करते हैं तो इसका मतलब हम अलगी की बात कर रहे हैं। लेकिन इससे आगे बढ़ के मैं आपको एक और बात बता देता हूं। देखिए, थैलोफाइटा ग्रुप में असल में दो लोग इंक्लूड होते हैं। पूरा का पूरा अलगा जो है वो थैल-, थैलोफाइटा है, मतलब जो इसकी बॉडी जो होती है, जो इसकी प्लांट बॉडी होती है वो थैलस लाइक होती है। और पहले की क्लासेस में, वीडियोस में मैंने आप लोगों से डिस्कस कर रखा है बेटा, थैलस का मतलब ये होता है कि वो प्लांट बॉडी जो डिफरेंशिएटेड ना हो, जिसमें हम प्रॉपर तरीके से डिफरेंशिएट ना कर सकते हो रूट, स्टेम और लीफ में, उसे हम लोग थैलस कहते हैं। उस तरह की प्लांट बॉडी को थैलस कहा जा-, कहा जाता है। तो अलगा जो है उसकी पूरी की पूरी प्लांट बॉडी थैलस होती है। लेकिन उसके अलावा जब भी हम थैलोफाइटा की बात करते हैं तो बेटा ब्रायोफाइटा में भी के भी कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जो थैलोफाइटा में इंक्लूड होते हैं। ब्रायोफाइटा में दो ग्रुप पढ़ाया जाता है मेनली, और आपको भी हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में जब हम लोग ब्रायोफाइटा स्टार्ट करेंगे तो वहां पर भी मैं आपको दो ग्रुप पढ़ाऊंगा। एक है लिवरवॉर्ट और एक है मॉस। ठीक है, एक है लिवरवॉर्ट होता है, एक मॉस होता है। तो ये वाला जो ग्रुप है अलगी प्लस लिवरवॉर्ट, जो ब्रायोफाइटा का जो लिवरवॉर्ट वाला ग्रुप है, इन दोनों को हम लोग किसमें इंक्लूड करते हैं, थैलोफाइटा में। बात समझ में आ गई? तो पूरा का पूरा अलगा तो थैलोफाइटा में आता ही है, लेकिन ब्रायोफाइट्स के भी कुछ ग्रुप है जो थैलोफाइटा में आते हैं, जैसे मैंने आपको बताया लिवरवॉर्ट। ठीक है, अच्छा, अलगी की स्टडी को हम लोग फाइकोलॉजी कहते हैं, जरूर याद रखना, क्योंकि तुम लोग आ, इसकी स्टडी को, अलगी की स्टडी को फाइकोलॉजी कहते हैं, और फंजाई की स्टडी क्या कहते हैं, फंजाई की स्टडी को माइकोलॉजी कहते हैं। तो ये काफी कंफ्यूज होता है आदमी इसमें, ठीक है, तो इसलिए अच्छे तरीके से याद रखिएगा। अलगी का टर्म सबसे पहले लीनियस, कार्लोस लीनियस ने कहा था, दिया था, who is called the father of taxonomy. और फादर ऑफ फाइकोलॉजी यानी फादर ऑफ अलगी स्टडी को फ्रिश ने सबसे पहले, फ्रिश कहते हैं, फादर ऑफ फाइकोलॉजी को फ्रिश कहा जाता है। और phycology in India MOP Iyengar, ये एक साइंटिस्ट है जिनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है इंडिया में अलगा में। अलगा बेटा आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने देखा भी होगा या कभी खाने का मौका मिला होगा। जैसे अगर आपने देखा हो बरसात के मौसम में पानी के ऊपर या मिट्टी के ऊपर काई जम जाती है ना, हरी हरी हरे कलर की, वो क्या होता है? अलगी तो होती है। या उसके अलावा आप लोगों ने आइसक्रीम खाया होगा, जेलीज खाया होगा, उसके अंदर भी कुछ अलगा होते हैं जो उसको सॉलिडिफाई करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। बहुत से कॉस्मेटिक आइटम्स ऐसे होते हैं जैसे लिपस्टिक है, उसको भी सॉलिडिफाई करने के लिए बहुत से अलगा इस्तेमाल किया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अलगी कैसा होता है बेटा? यूकैरियोटिक, क्योंकि ये कैसा, किसमें इंक्लूड होता है? प्लांट किंगडम में। और आप देखिए पहले की वीडियोस में, पहले की क्लासेस में आप नोट्स पलट के देखिए, मैंने जब पहली क्लास, पहला क्लास आप लोगों को पढ़ाया था उसमें मैंने क्लियर किया था कि आ, सिर्फ और सिर्फ किंगडम मोनेरा ऐसा होता है जो कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक होता है। उसके आगे यानी चाहे प्रोटिस्टा की बात की जाए, चाहे फंजाई की, चाहे प्लांटी की और चाहे एनिमेलिया की बात की जाए, ये सारे के सारे कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक, एक्सेप्ट बीजीए। लेकिन अब बेटा बीजीए तो इसमें इंक्लूड ही नहीं होता है। ब्लू ग्रीन अल्गा आप किसमें इंक्लूड किया जाता है? मोनेरा में इंक्लूड किया जाता है। पहले के क्लासिफिकेशन में बीजीए को अलगी में ही इंक्लूड किया जाता था। नेक्स्ट है algae are chlorophyll bearing thallus, यानी इसके पास क्लोरोफिल होती है, इसका मतलब ये कि क्लोरोफिल होगी, इसका मतलब ये क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस करेगा। क्लोरोफिल बियरिंग थैलस होता है और ऑटोट्रॉफिक होता है। ऑटोट्रॉफिक का क्या मतलब होता है? ऑटोट्रॉफिक का मतलब होता है बेटा जो अपना खाना खुद से बनाता है। देखो ऑटो मतलब होता है लफ्ज, ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, है ना, जो अपना खाना खुद बनाता है उसे हम लोग ऑटोट्रॉफिक कहते हैं। अच्छा नेक्स्ट है इसका हैबिटेट कैसा है, बहुत डाइवर्सिटी है इसमें, बहुत से अलगा मरीन में भी पाए जाएँगे, फ्रेश वाटर में भी होंगे, मैक्सिमम ज्यादातर वाटर में ही पाए थे। And also occur in variety of habitats जैसे, जैसे मॉइस्ट स्टोन, सॉइल और वुड पे भी पाया जाता है। कुछ अलगा एपिफाइटिक होते हैं। एपिफाइटिक का मतलब होता है प्लांट के ऊपर पाया जाता है, है ना, एपिफाइटिक मतलब प्लांट के ऊपर पाया जाता है। एक अलगी होती है जिसे जू क्लोरेला कहते हैं, ये हाइड्रा पे पाया जाता है। नेक्स्ट है बेटा एक अलगी होती है सेफालरस। देखिए एक अलगा है सेफालरस, ये एक तरह की पैरासिटिक अलगा होता है जो कहां पाया जाता है, टी या कॉफी की जो लीफ होती है उसमें पाया जाता है सेफालरस। उसके अलावा देखिए अलगी जो है ये बहुत से दूसरे दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहती है। जैसे इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है फंजाई। बहुत बेटा हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं, जो लाइकेन होता है वो दो ऑर्गेनिज्म से मिलकर बना होता है, दो तरह के ग्रुप से बना होता है, एक आपका अलगा होता है और एक आपका फंजाई होता है। और ये अलगी और फंजाई आपस में किस एसोसिएशन से रहते हैं, किस तरह का एसोसिएशन होता है दोनों में, सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है बेटा। सिम्बायोटिक मतलब होता है दो ऑर्गेनिज्म, दोनों लोग एक दूसरे के साथ रह रहे हैं और कोई भी एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, एक दूसरे को फायदा ही पहुंचा रहा है। इसे हम लोग क्या कहेंगे, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। ठीक है, ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप के साथ फंजाई में रहती है या एनिमल पे रहती है, जैसे एक स्लॉथ बियर है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि अल्गा में रिप्रोडक्शन कैसे होता है, किस तरीके का रिप्रोडक्शन होता है अल्गा में। तो जाहिर सी बात है अल्गा क्योंकि अभी बहुत ज्यादा एडवांस, अ, तो ग्रुप है नहीं, तो इसमें तीनों तरह का रिप्रोडक्शन पाया जाएगा, यानी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन पाया जाएगा। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बेटा फ्रैगमेंटेशन के जरिए से होता है। ग्रीन अल्गा, ब्राउन अल्गा, इन सब में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन पाया था, अभी मैं आगे आपको बताऊंगा। नेक्स्ट है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी जिनमें बाई मींस ऑफ स्पोर, यानी स्पोर के जरिए से, by means of spore, spore के जरिए से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, स्पोर फॉर्मेशन करता है। बेटा स्पोर अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे ए प्लानोस्पोर है, ए प्लानोस्पोर नॉन मोटाइल स्पोर होता है। जू स्पोर का फॉर्मेशन, जू स्पोर आपको पता है कैसा होता है, मोटाइल स्पोर होता है। ठीक है, ये दोनों जरूर याद रखना, ये दोनों भले कुछ याद रहे ना रहे, ये दोनों जरूर याद रखना। और इन दोनों में भी बेटा कौन नॉन मोटाइल होता है और कौन मोटाइल होता है ये भी याद रखना। ए प्लानोस्पोर नॉन मोटाइल होता है और जू स्पोर आपका मोटाइल स्पोर होता है, ये बात आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है hypnospore, akinete and palmella stage. ये जो चार पांच तरीके होते हैं अलगी में पाए जाते हैं, लेकिन आपसे जो मैक्सिमम पूछा जाएगा वो ये दोनों ग्रुप ही पूछा जाएगा, इसी दो ग्रुप के आने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है अल्गा में। देखिए सल-, अ, अलगी के केस में जो मेल सेक्सुअल, अ, ऑर्गन होता है उसे एंथ्रीडियम कहते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन को एंथ्रीडियम कहते हैं, फीमेल सेक्स ऑर्गन को उगोनियम कहते हैं। ये जनरल केस में है। आप, अगर आप जब आप रेड अलगी पे पहुंचेंगे तो वहां पर थोड़ा डिफरेंस होगा, मैं अभी आपको रेड अलगा में बताऊंगा। In general male sex organ को एंथ्रीडियम, फीमेल सेक्स ऑर्गन को ओगोनियम भी कहते हैं बेटा। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, आगे जैसे जैसे आपके स्लाइड्स आगे बढ़ रही है बेटा, आप लोग अपना नोट्स कंप्लीट करते चलिए। अगर नोट्स मैं जल्दी से आगे बढ़ जा रहा हूं तो आप लोग हर एक पेज की स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि आप अगर क्लास के बाद कुछ छूट जाए तो आप आसानी से नोट्स कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप लोगों को कुछ दिक्कत हो तो स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है कि आमतौर पर इन जनरल जो अलगी के केस में बेटा होता क्या है कि जो सेक्स ऑर्गन होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं एंड जैकेट, जैकेटलेस होते हैं, यानी जो सेक्स ऑर्गन के ऊपर कोई कवरिंग नहीं होती है। देखो यूनिसेलुलर होता है एंड जैकेटलेस होती है, जैकेट नहीं पाई थी, जैकेट मतलब होता है कवर, कवर के लिए। बट लेकिन एक अलगी ऐसा होता है, एक ग्रीन अलगी ऐसा होता है जिसे हम लोग कारा कहते हैं। Sex organ of green alga Chara, Chara को बेटा स्टोनवर्ट भी कहते हैं, कारा को स्टोनवर्ट भी कहा जाता है। क्यों कहते हैं? Due to deposition of, due to deposition of calcium carbonate, due to deposition of CaCO3, due to deposition of CaCO3। Okay, तो सेक्स जो ग्रीन अल्गा होता है, जो ग्रीन अल्गा कारा होता है जिसे स्टोनवर्ट कहते हैं, वो कैसा होता है बेटा? वो मल्टीसेलुलर होता है और जैकेटेड होता है, मल्टीसेलुलर होता है एंड जैकेटेड होता है। नेक्स्ट देखते हैं अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की क्या कंडीशन होती है। देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऊगैमस टाइप भी होता है, एन आइसोगैमस भी होता है, एन आइसो एंड ऊगैमस, तीनों तरीके से होता है। मैंने बेटा इससे पहले की क्लासेस में भी आप लोगों को बता रखा है कि इनका मतलब क्या होता है, फिर से बोल दे रहा हूं। देखिए आइसोगैमस का मतलब होता है जब दोनों गैमीट, यानी एक मेल गैमीट है एक फीमेल गैमीट है, जब दोनों ही मेल गैमीट की साइज सेम होती है, शेप सेम होता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? आइसोगैमस। मान लो अगर मैं कहूं कि ये मेल गैमीट है, एमजी मेल गैमीट, और मान लीजिए ये फीमेल गैमीट है, मान लीजिए। अब देखिए आप मेल गैमीट और फीमेल गैमीट दोनों की साइज कैसी है, हमने, मैंने कोशिश की है कि सेम तरह की बनाऊं और सेम साइज और सेम शेप भी रहे। तो जब सेम शेप और सेम साइज की होती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? आइसोगैमस कहते हैं। ठीक है बेटा, आइसोगैमस कहते हैं। अच्छा, लेकिन आइसोगैमस से क्या होता है कि जाहिर सी बात है, मैंने क्या कहा है कि दोनों के गैमीट सेम होने चाहिए, तो उस कंडीशन को हम लोग आइसोगैमस कहेंगे। लेकिन अब आइसोगैमस भी दो तरह का हो सकता है, हो सकता है गैमीट फ्लैजिलेटेड हो, यानी फ्लैजिला ना हो, मतलब समझ रहे हो ना, नॉन फ्लैजिलेटेड का क्या मतलब होगा कि गैमीट में फ्लैजिला एब्सेंट है, नॉन फ्लैजिलेटेड। फ्लैजिला का काम क्या होता है बेटा? फ्लैजिला का काम होता है मूवमेंट पे, मूवमेंट कराता है फ्लैजिला। तो जैसे इसका एग्जाम्पल है स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा। लेकिन अगर फ्लैजिलेटेड की बात की जाए, अगर बेटा फ्लैजिलेटेड की बात की जाए, फ्लैजिलेटेड आइसोगैमस में, तो वो उसका क्या एग्जाम्पल होगा? क्लेमाइडोमोनास या यूलोथ्रिक्स, ये भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है। Ulothrix, U L O T H R I, ये आर लिखा है मैंने, आर आई एक्स, यूलोथ्रिक्स भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है। ठीक है बेटा, आगे देखते हैं। तो ये हो गया आइसोगैमस। नेक्स्ट है हमारा एन आइसोगैमस, यानी दोनों ही गैमीट जो है उसकी साइज अलग-अलग है। देखो बेटा एक बात क्लियर कर दे रहा हूं, एन आइसोगैमस और ऊगैमस, इन दोनों ही में गैमीट्स अलग-अलग साइज के होते हैं। ये दोनों ही जो है both gamete, both gametes are of different size, दोनों ही गैमीट जो है वो अलग-अलग साइज के होते हैं। तो ये क्या होता है बेटा, वो एनआइसोगैमस और ऊगैमस, तो दोनों में फर्क क्या होता है? आप पूछेंगे मुझसे कि सर अगर दोनों ही के गैमीट के अलग-अलग साइज होते हैं तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस बेटा ये है, जैसे एनआइसोगैमस में तुम देख लो, एनआइसोगैमस में मैंने कहा कि गैमीट अलग-अलग होंगे, लेकिन अगर इनके फिक्स नहीं होते हैं कि कौन सा मेल गैमीट बड़ा होगा या फीमेल गैमीट बड़ा होगा, मेल फीमेल गैमीट छोटा होगा या फीमेल गैमीट छोटा होगा, ये कोई फिक्स नहीं हो सकता। दोनों ये कंफर्म है कि चाहे मेल गैमीट चाहे फीमेल गैमीट, ये दोनों अलग-अलग साइज के होंगे। ठीक है, लेकिन आ जाओ ऊगैमस में, ऊगैमस में भी यही है कि दोनों गैमीट अलग-अलग साइज के होते हैं, लेकिन यहां डिफाइन होता है, यहां फिक्स होता है कि जो मेल गैमीट होगा बेटा वो छोटी साइज का होगा लेकिन एक्टिव होगा, एक्टिव मतलब मूव कर सकेगा। और जो फीमेल गैमीट होगी, देखो बेटा मैंने यहां लिख रखा है, जो मेल गैमीट है वो एक्टिव है और स्मॉल है, फीमेल गैमीट की साइज तो बड़ी होगी, ठीक है, फीमेल गैमीट की तो साइज बड़ी होगी, बड़ी होगी, लेकिन वो कैसा होगा, पैसिव होगा, मतलब नॉन मोटाइल होगा। बात समझ में आ गई? यहां पर फिक्स होता है कि मेल गैमीट छोटा होगा लेकिन एक्टिव होगा, फीमेल गैमीट की साइज बड़ी होगी लेकिन वो पैसिव होगी। यहां फिक्स नहीं हो सकता, यहां पे हो सकता है मेल गैमीट ही बड़ी साइज का हो जाए और फीमेल गैमीट छोटी साइज का हो जाए, ये भी हो सकता है। ठीक है, अब एनआइसोगैमस का एग्जाम्पल क्या है, क्लेमाइडोमोनास। ऊगैमस का क्या एग्जाम्पल है बेटा, वॉलवॉक्स, फ्यूकस, कारा। इसमें वॉलवॉक्स, फ्यूकस, कारा, ये तीन एग्जाम्पल है इसके। ठीक है बेटा, इसमें से वॉलवॉक्स है, कारा है, ये आपके ग्रीन अलगा होता है, फ्यूकस ब्राउन अलगा होता है। अभी आगे बताऊंगा ये सारी बातें, बात समझ में आ गई? अच्छा, इसका ऊगैमस का भी एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास। अब आप मुझसे कहेंगे सर इसका भी एग्जाम्पल क्लेमाइडोमोनास है, एनआइसोगैमस का भी है, ऊगैमस का भी। असल में क्लेमाइडोमोनास की अलग-अलग वैरायटीज है, और अलग-अलग वैरायटीज, कुछ वैरायटी ऐसी हैं जो आइसोगैमस रिप्रोडक्शन करती हैं, कुछ एनआइसो और कुछ ऊगैमस करती हैं। अब आप मुझसे क्वेश्चन पूछेंगे सर अगर कभी कोई एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि इनमें से कोई एक बताना हो तो क्या करेंगे? उस केस में आप ये वाला बताइएगा, क्योंकि मोस्टली जो है ना, मोस्टली वो आइसोगैमस के जरिए से, मोस्टली जो क्लेमाइडोमोनास की वैरायटीज हैं वो ज्यादातर बेटा आइसोगैमस के जरिए से रिप्रोडक्शन <coughs> सॉरी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती हैं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। हाँ ओके, सो ये है बेटा classification of algae, classification of division algae, ठीक है। और आर एच विटकर ने, याद आ रहा है आर एच विटकर के बारे में पढ़ाया था मैंने तुम लोग को। आर एच विटकर बेटा जिन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया है, R H Whittaker classified alga into three groups, ठीक है। आर एच विटकर ने अलगी को तीन ग्रुप में क्लासिफाई कर दिया है, ठीक है बेटा, तीन ग्रुप में क्लासिफाई कर दिया, ग्रीन अलगी, ब्राउन अलगी और green algae, brown algae and red algae, तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया है। सिर्फ तुम लोग को रेड अलगी कितने ग्रुप पढ़ने हैं? सिर्फ तीन ग्रुप पढ़ने। तुम लोग बहुत किस्मत वाले हो कि अब पढ़ रहे हो, अब सिर्फ अलगी में तीन ग्रुप पढ़ाया जा रहा है। जब हम लोगों ने जब, अ, इलेवन ट्वेल्थ के जमाने में ग्यारह ग्रुप पढ़े थे, हम लोगों ने ग्यारह ग्रुप पढ़े थे और आप लोग बेटा सिर्फ तीन ग्रुप ही पढ़ना पड़ रहा है, तो काफी आसान हो गया है सिलेबस इस लिहाज से आप लोगों के लिए। यह है कि कंपटीशन दिन पे दिन टफ होता चला आ रहा है, लेकिन बोर्ड के एग्जाम के लिए या स्कूल पढ़ाई करने के लिए काफी आसान कर दिया गया है। और अब जो नई, अ, जो शिक्षा नीति आई है, नई एजुकेशन, अ, पॉलिसी जो आई है, उसने तो और भी बहुत आसान कर दिया है। लेकिन जाहिर सी बात है हमारा मकसद बेटा बोर्ड पास करना नहीं है, ठीक है वो भी पास करना है, कोशिश करें अच्छे नंबरों से पास हो जाएं, लेकिन हमारा जो अल्टीमेट मकसद है, अल्टीमेट एम जो है, वो हमारा मेडिकल क्वालिफाई करना है, नीट क्वालिफाई करना है। और नीट आसान नहीं हुआ है, एजुकेशनल पॉलिसी आसान कर दी गई है। जिन बच्चों को ये भ्रम हो तो मैं बता दूं कि एजुकेशनल पॉलिसी जो नई आई है 2020 में, अभी गवर्नमेंट ने कैबिनेट से जिसे पास किया है, उसमें क्या है? उसमें यह है कि बोर्ड को और बहुत आसान कर दिया गया है, पढ़ाई को और बहुत आसान कर दिया गया है, लेकिन कंपटीशन थोड़ी ना आसान हुआ है।
तो कंपटीशन मेडिकल जो जिस लेवल पे था अब और भी टफ हो जाएगा। तो इसलिए आपको और पढ़ना है, ये नहीं समझना है कि एजुकेशन पॉलिसी के जरिए से बोर्ड आसान हो गया। हो गया बोर्ड आसान तो बोर्ड पास करके क्या करोगे? अब तो हर कंपटीशन में आप कहीं किसी भी एग्जाम में या कहीं पर भी एडमिशन लेना है आप चले जाइए तो वहां पर कंपटीशन होता है। तो इसलिए आपको मेहनत करना है और बहुत जम के धुआंधार मेहनत करनी है, ठीक है बेटा। तो आर एच विटकर ने तीन ग्रुप में क्लासिफाई किया। पहला क्लोरोफाइसी, सॉरी पहला है बेटा क्लोरोफाइसी मतलब ग्रीन अलगी, फायोफाइसी मतलब ब्राउन अलगी, रोडोफाइसी मतलब रेड अलगी। अच्छा, अब इनमें कौन कौन से मेजर पिगमेंट है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। क्लोरोफिल ए बी, ये क्लोरोफिल मैंने लिखा है, क्लोरोफिल ए बी, यहां पर बेटा क्लोरोफिल ए सी और यहां पर क्लोरोफिल ए और डी पाया जाता है। देखो क्लोरोफिल ए जो है वो सबसे ज्यादा डोमिनेटिंग क्लोरोफिल होता है। लगभग अभी तक पांच तरह के क्लोरोफिल बेटा डिस्कवर हो चुके हैं, A B C D E, लेकिन उन सब में जो सबसे डोमिनेटिंग क्लोरोफिल है वो क्लोरोफिल ए होता है। तो यहां पर क्लोरोफिल ए बी, यहां पर क्लोरोफिल ए सी और उसके अलावा फ्यूकोजैंथिन, यहां पर क्लोरोफिल ए डी एंड उसके अलावा फाइकोएरिथ्रिन पाया जाता है। स्टोर्ड फूड मटेरियल कैसा होता है, किस तरह का, किस तरह के सब्सटेंस स्टोर करता है वो, फूड किस तरह का स्टोर करता है। तो बेटा जैसे, जैसे भाई हमारी बॉडी में आपको ये बात पता है कि हमारी बॉडी में फूड कैसे स्टोर होता है, किस फॉर्म में स्टोर होता है। तो आप कहेंगे कि भाई ह्यूमन की बॉडी में, एनिमल्स की बॉडी में फूड स्टोर होता है ग्लाइकोजन के फॉर्म में, प्लांट की बॉडी में स्टोर होता है स्टार्च के फॉर्म में। इसी तरीके से यहां पर भी फूड किसी ना किसी फॉर्म में तो स्टोर होता होगा ना। तो वो किस तरह है बेटा, ग्रीन अलगी में स्टार्च, ब्राउन अलगी में मैनिटॉल, लैमिनारिन और रोडो, सॉरी, रेड अलगी में फ्लोरिडियन स्टार्च। ठीक है, आगे आ जाओ। सेल वॉल किस केमिकल से बनी होती है, क्योंकि कहते चाहे ग्रीन अलगी हो, चाहे ब्राउन अलगी हो, चाहे रेड अलगी हो, रिजिड सेल वॉल पाई जाती है। सेल वॉल पाई जाती है क्योंकि जाहिर बात है प्लांट का ग्रुप है तो सेल वॉल होगी ही। अब सेल वॉल क्लोरोफाइसी के केस में सेलुलोज की बनी होती है, ब्राउन अलगी के केस में बेटा ये सेलुलोज और प्लस एल्गिन, सेलुलोज प्लस एल्गिन की बनी होती है, और रेड अलगी के केस में सेलुलोज प्लस पेक्टिन की बनी होती है। अब यहां पर हम देखते हैं कि फ्लैजिला कैसा है, कि नंबर ऑफ फ्लैजिला और उसकी पोजीशन कैसी है, है ना। तो जो ब्राउन, जो ग्रीन अलगा होता है बेटा, ये सब याद रखिएगा, सब इसमें एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट पूछा जाता है, इसलिए आप लोग याद रखिएगा। नंबर ऑफ फ्लैजिला बेटा दो से आठ फ्लैजिला है।
दोनों इक्वल है और एपिकल है। एपिकल मतलब ऐसा ऊपर की तरफ ऐसे निकला होता है, ठीक है। तो दो से आठ है, आप इक्वल है, दोनों फ्लैजिला इक्वल साइज का होता है, एपिकल है। ये क्या है, यहां पर सिर्फ दो फ्लैजिला होता है, टू अनइक्वल है, यानी दोनों अलग अलग साइज का। लैटरल मतलब इधर से है ना, लैटरल होता है, और यहां पर फ्लैजिला एब्सेंट होता है। ये बात याद रखना कि रे, रेड अलगी के केस में फ्लैजिला एब्सेंट होता है। अच्छा इधर आ जाओ, ग्रीन अलगी केस में आ जाओ, इनका हैबिटेट कैसा है, मतलब कहां पाया जाता है, तो मैक्स फ्रेश वाटर में ही पाया जाता है, ब्रैकिश वाटर में भी और सॉल्ट वाटर में। मैक्सिमम जो है वो बेटा फ्रेश वाटर में, मैक्सिमम फ्रेश वाटर में। ब्रैकिश वाटर का क्या मतलब होता है? ब्रैकिश वाटर मतलब होता है ऐसा पानी या ऐसा वाटर जहां पे मतलब मिक्स वाटर हो, fresh plus marine, fresh plus salt water जहां पे मिलता हो उसे ब्रैकिश वाटर कहते हैं। तो brackish water plus salt water, इनमें आ जाओ, यानी ब्राउन वाले केस में फ्रेश वाटर सबसे कम पाया जाता है, सॉल्ट वाटर और ब्रैकिश वाटर में पाया जाता है। रेड अलगी आ जाओ, कुछ फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं लेकिन ज्यादातर सॉल्ट वाटर में ही पाए जाते हैं। तो देखो ये तो कुछ डिफरेंस हो गया, कुछ मोटे-मोटे डिफरेंस हो गए इन तीनों ग्रुप के बारे में। इसके अलावा भी मैं कुछ और बातें अलग-अलग, अ, इन ग्रुप्स के बारे में पढ़ाऊंगा। ये तो वो कॉमन डिफरेंस है जो आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं और जिसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। मैं इसके अलावा भी कुछ डिफरेंस आप लोगों को बता देता हूं, कुछ पॉइंट्स बता देता हूं। जैसे सबसे पहले बेटा हम लोग ग्रीन अलगी की बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग ग्रीन अलगी की बात करते हैं। ग्रीन अलगी जिसे क्लोरोफाइसी के, देखो ऐसे तो मैंने, मैंने कहा आपसे कि मैंने ग्रुप्स का डिफरेंस बता दिया, लेकिन मैं कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स आप लोगों को बताना चाह रहा हूं, ठीक है, कुछ एग्जांपल्स इस तरीके से कुछ। तो ग्रीन अलगी जिसे हम लोग, अ, क्लोरोफाइसी कहते हैं, मोस्ट एडवांस अलगा है। एक बात और सुन लो, हम ये मानते हैं कि ग्रीन अलगा सबसे ज्यादा एडवांस है। जो तीनों अलगा जो होता है ब्राउन, रेड और ग्रीन में, उनमें सबसे ज्यादा ग्रीन अलगा एडवांस है, ठीक है बेटा, इनमें सबसे ज्यादा ग्रीन अलगा एडवांस है। और दूसरी बात ये कि ये जो मॉडर्न प्लांट जो डेवलप हुए हैं, हम ये मानते हैं कि वो इन्हीं, इन्हीं ग्रीन अलगा के इवॉ-, इवॉल्व करने से जो मॉडर्न प्लांट्स है वो डेवलप किए। Next, found in fresh and marine water, fresh और मरीन दोनों में होता है, मैक्सिमम फ्रेश में होता है। थर्ड, इसमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे होता है बेटा? फ्रैगमेंटेशन के जरिए से। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? जू स्पोर फॉर्म होता है। और जू स्पोर कैसा है? फ्लैजिलेटेड है। देखो तुम लोग, तुम लोग को मैंने दिखाया था, मैंने बेटा, हाँ यहां देखो, नहीं सॉरी इसमें ये देखो मैंने बताया था कि जू स्पोर कैसा होता है, फ्लैजिलेटेड है, मतलब मोटाइल है। भाई मोटाइल मतलब कोई जो मूव कर सके, तो मूव करने के लिए कुछ ना कुछ के पास, उसके पास हाथ पैर कुछ होना चाहिए ना, कैसे मूव करेगा? तो उसके पास फ्लैजिला होता है जिसके जरिए से वो मूवमेंट करता है, ठीक है। जू स्पोर फ्लैजिलेटेड कहां पाया जाता है? जू स्पोरेंजिया में पाया जाता है। जो जू स्पोर फ्लैजिलेटेड होते हैं वो जू स्पोरेंजिया में पाए जाते हैं। अच्छा एक और बात यहां बता दे रहा हूं कि इसी ग्रीन अल्गा से रिलेटेड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बेटा इसमें ऊगैमस टाइप भी होता है, आइसोगैमस भी होता है एंड एन आइसोगैमस टाइप भी होता है। ठीक है, आइसोगैमस भी होता है, एन आइसोगैमस भी होता है एंड ऊगैमस टाइप भी होता है। ये तीनों तरीके से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ग्रीन एल्गी में होता है। अच्छा, अब आ जाओ कुछ एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, मतलब कुछ ऐसे एग्जाम्पल जो, जो यूनिसेलुलर ग्रीन अल्गा हो, यूनिसेलुलर हो लेकिन ग्रीन अल्गा हो। उसमें पहला एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास। क्लेमाइडोमोनास बेटा ये यूनिसेलुलर ग्रीन अल्गा होता है। इसमें देख लो तुम लोग, ये जो सामने मैंने आप लोगों को ये स्ट्रक्चर जो दिखाया है ना, ये बेटा क्लेमाइडोमोनास का होता है, क्लेमाइडोमोनास का होता है। क्लेमाइडोमोनास बेटा असल में बड़ा शर्मीला किस्म का होता है, मतलब ये कि ये पानी की उस पॉइंट पे पाया जाता है जहां पर बहुत ज्यादा, ना बहुत ज्यादा लाइट हो ना बहुत कम लाइट हो, ना पानी बहुत ज्यादा गर्म हो यानी हॉट हो, ना बहुत ज्यादा कोल्ड हो, तो बीच की कंडीशन में क्लेमाइडोमोनास पाया जाता है। क्लेमाइडोमोनास में फ्लैजिला होता है, प्लस उसमें कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होते हैं, इसमें कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल भी होते हैं। उसके अलावा बेटा इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है। एक इंपॉर्टेंट बात बतानी है जो तुम लोग अच्छे तरीके से सुन लो एकदम, इसमें बेटा क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम लोग पायरिनॉइड कहते हैं। मैं यहां लिख दे रहा हूं, क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे बेटा हम लोग पायरिनॉइड कहते हैं। क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम लोग पायरिनॉइड कहते हैं। पायरिनॉइड असल में स्टार्च की, अ, सिंथेसिस और उसके स्टोरेज से रिलेटेड होता है, स्टोरेज से रिलेटेड होता है। ये पायरिनॉइड जो है, ये पायरिनॉइड बेटा इसमें एक बात बता दे रहा हूं, अगर इसका स्ट्रक्चर देखोगे ना पायरिनॉइड का तो कुछ इस टाइप का दिखेगा। जैसे मान लो ये मैं पायरिनॉइड का स्ट्रक्चर तुम्हें दिखा रहा हूं, ठीक है, ऐसा। इसमें जो बाहर की तरफ यानी आउटर सरफेस जो होती है बाहर की तरफ पेरिफेरी, वो स्टार्च की बनी होती है, आउटर की तरफ है। और जो इनर होता है, ये, ये जो इनर में बेटा इसे ब्लैक, इसे ये आउटर और ये जो अंदर वाला सरफेस होती है, ये बेटा ये जिसको मैंने रेड से बनाया है, ये प्रोटीन, ये इनर होता है, अंदर की तरफ होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैं इसलिए बता रहा हूं कि कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। और अभी तो ठीक है, इसमें कोई बहुत बहुत कहते हैं कॉन्सेप्चुअल कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें, लेकिन दिक्कत यह होगी कि जब आप एग्जाम में से भूल जाओगे और क्वेश्चन आता है कि क्लोरोप्लास्ट में जो, सॉरी क्लेमाइडोमोनास में या ग्रीन अल्गा में जो पायरिनॉइड होता है, जो कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाया जाता है, वो पायरिनॉइड बना कैसे होता है? तो बना कैसे होता है? बाहर की तरफ, बाहर की तरफ बेटा इसमें क्या होता है? स्टार्च, और अंदर की तरफ क्या होती है? प्रोटीन। समझ में आ गया? ठीक है, आगे चले, चलो। तो अब इसमें देखो, सबसे पहले मैंने क्लेमाइडोमोनास बता दिया, यूनिसेलुलर होता है, उसका ये एग्जांपल मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ये इसका मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिया। नेक्स्ट है एसिटेबुलेरिया, एसिटेबुलेरिया, ठीक है बेटा। एसिटेबुलेरिया जो होता है, एसिटेबुलेरिया, और थर्ड है क्लोरेला, ये दोनों ही अल्गा जो है एसिटेबुलेरिया एंड क्लोरेला, ये बेटा ये रिसर्च पर्पस में इस्तेमाल होते हैं, ये दोनों ही यूज, ये सब क्वेश्चन आता है, यूज्ड इन रिसर्च एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये दोनों ही जो है वो रिसर्च एक्सपेरिमेंट में इस्तेमाल हुए हैं, इसमें एसिटेबुलेरिया भी और क्लोरेला भी। एसिटेबुलेरिया किसे, किसने इस्तेमाल किया था? हैमरलिंग ने इस्तेमाल किया था। अब मैं आपको जब सेल पढ़ाऊंगा तो वहां मैं बताऊंगा ये बात कि जो न्यूक्लियस होता है, है ना, न्यूक्लियस जो होता है वो जेनेटिक मटेरियल अपने पास रखता है, यानी क्रोमोसोम यानी डीएनए रखता है। यह हैमरलिंग ने बताया था। और किस पे एक्सपेरिमेंट करके? एसिटेबुलेरिया पे। तो Hammerling is used in genetic experiment या रिसर्च, ठीक है बेटा। और दूसरा है तुम्हारा क्लोरेला, जो कि नॉन मोटाइल अल्गा होता है। क्लोरेला को बहुत लोगों ने इस्तेमाल किया और क्लोरेला को हम लोग स्पेस अल्गा भी कहते हैं। इसे इस्तेमाल किया था कैल्विन ने। आप लोग याद करिए, टेंथ क्लास में बेटा आप लोगों ने पढ़ा होगा, जब फोटोसिंथेसिस आप लोग पढ़ रहे थे, जो आप लोग का टेंथ क्लास का पहला चैप्टर है लाइफ प्रोसेस, उसमें जब आप लोग फोटोसिंथेसिस पढ़ रहे थे तो बेटा फोटोसिंथेसिस में आप लोगों को लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन कराया होगा। डार्क रिएक्शन में आपको C three cycle, C four cycle बताई होगी। तो सी थ्री ही साइकिल को असल में हम लोग कैल्विन साइकिल कहते हैं। तो इस कैल्विन ने असल में क्लोरेला का इस्तेमाल करके सी थ्री साइकिल दिया था, ठीक है, जिसके लिए उसे नोबेल भी मिला था। तो क्लोरेला को, क्लोरेला को बेटा use by Calvin to give C three cycle. Calvin ने इसी क्लोरेला पे अपना वर्क करके सी थ्री साइकिल दिया था। ठीक है भाई, आगे चले, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बेटा, अब तो पहला मैंने क्या बताया, जो यूनिसेलुलर ग्रीन अल्गा हो, दूसरे वो ग्रीन अलगी जो कॉलोनियल हो, उसका एग्जाम्पल है वॉलवॉक्स। कॉलोनियल मतलब समझते तुम लोग भाई, कॉलोनियल का मतलब क्या, हम लोग कॉलोनी में नहीं रहते, हम लोग साथ साथ में नहीं रहते, हम लोग ऐसा तो है नहीं कि पूरा एक दिल्ली में, पूरे बॉम्बे में, पूरे नोएडा में सिर्फ हमारा एक घर है, ऐसा तो नहीं है। हम लोग कॉलोनी में साथ साथ में रहते हैं, है ना, तो ये कॉलोनियल होते हैं। तो कुछ अलगे कॉलोनियल होते हैं जैसे वॉलवॉक्स है, कुछ फिलामेंटस होते हैं। फिलामेंटस मतलब होता है इस तरीके से धागे की तरह, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, धागे की तरह, तो वो फिलामेंटस होता है। जैसे Ulothrix, also known as pond wool, pond wool, Spirogyra also known as pond silk. ठीक है, ये देखो बेटा, ये मैंने एग्जाम, ये मैंने दिखा रखा है, ये वॉलवॉक्स है, है ना, ये वॉलवॉक्स है, देखो ये कॉलोनी में आपस में अटैच है। ठीक है, ये वॉलवॉक्स, और ये जो ये मैंने दिखाया है, ये देखो फिलामेंटस लाइक स्ट्रक्चर है, है ना, फिलामेंटस लाइक स्ट्रक्चर है ना, धागे की तरह ऐसे। तो ये क्या है, ये, ये यूलोथ्रिक्स इसका एग्जाम्पल है। एक ये इंपॉर्टेंट चीज है कि क्लोरोप्लास्ट के बेटा अलग-अलग शेप होते हैं, अलग-अलग शेप है। जैसे क्लेमाइडोमोनास का भी देखो तो मैंने कुछ कप शेप स्ट्रक्चर बनाया है, देखो ये देखो, मैंने इसे क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर जो है वो कुछ कप शेप स्ट्रक्चर बनाया है। तो कप शेप स्ट्रक्चर किसमें पाया जाता है, क्लेमाइडोमोनास में पाया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसे तुम लोग याद कर लेना, भूल जाओगे जरूर, लेकिन अच्छे तरीके से याद कर लोगे और इस पर कई बार न्यूमेरिकल, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो फिर नहीं भूलोगे। तो कप शेप क्लेमाइडोमोनास में, रिबन या स्पाइरल शेप स्पाइरोगायरा में, है ना, अरे भाई वो रिबन शेप की होती भी है, थ्रेड लाइक होती है। गर्डल शेप यूलोथ्रिक्स में, एंड रेटिकुलेट या नेट लाइक ये क्लोरेला में होती है। ये कुछ एग्जाम्पल है जो ग्रीन अलगी से रिलेटेड है। और ये सारे एग्जाम्पल बेटा जो डायग्राम मैं आप लोग बना रहा हूं जरूर नोट्स में बना लीजिएगा, इससे अच्छे तरीके से बना के याद भी कर डालिएगा। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो ग्रुप है हमारा वो है फायोफाइसी, मतलब ब्राउन अलगी या केल्प या सीवेड। बेटा ये काफी बड़ी साइज के भी हो सकते हैं, ये जो ब्राउन अलगा होता है ये बहुत बड़ी बड़ी साइज के हो सकते हैं। ये, ये लार्जेस्ट अलगी होते हैं और 100 मीटर तक के हो सकते हैं, यानी इतनी बड़ी साइज होती है इनकी कि ये 100 मीटर तक के हो सकते हैं, तो काफी बड़ी साइज के होते हैं। अब इसमें देखते हैं हम लोग कि इनमें बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आइसोगैमस होता है, एनआइसोगैमस होता है एंड ऊगैमस होता है।
वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे होता है? फ्रैगमेंटेशन के जरिए से। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? जू स्पोर के फॉर्मेशन। अभी मैंने तुम्हें दिखाया था उसमें भी कैसे हो रहा है, उसमें भी यानी, अ, उसमें मतलब, अ, ग्रीन अल्गा में भी जू स्पोर का फॉर्मेशन, जू, अ, बाइफ्लैजिलेटेड जू स्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है। और ये गैमीट कैसे शेप की होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। गैमीट बेटा जो, अ, ब्राउन अल्गा के जो गैमीट्स होते हैं ये पायरीफॉर्म होते हैं, मतलब पियर शेप के होते हैं, ठीक है, ये पियर शेप्ड होते हैं। Next, agarose is obtained from brown alga, ये इंपॉर्टेंट केमिकल है। ये एग्रोज बेटा ये केमिकल है, आगे मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, एक, एक चीज पढ़ाऊंगा मैं आप लोगों को, आ, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, एक चीज पढ़ाऊंगा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में मैं आप लोगों को एग्रोज की इंपॉर्टेंस बताऊंगा। तो एग्रोज जो है असल में ब्राउन अल्गा से ही मिलता है। नेक्स्ट आ जाओ, plant body is usually attach to, क्योंकि मैंने आपसे बताया कि जो, अ, ग्रीन अल्गा, अलगी कंपैरिजन में जो ब्राउन अल्गा होता है ये बहुत ही बड़ी साइज का होता है, है ना, लार्ज साइज का होता है। तो plant body is usually attach to substratum by a hold fast, यानी जो ब्राउन अल्गा जो होगा, ब्राउन अल्गा की तरफ जो नीचे वाली सेल होगी, ये, ये, ये जो नीचे वाली होगी, उसे हम लोग क्या कहेंगे? देखो सबस्ट्रेटम क्या होता है, what is substratum, इसका क्या मतलब होगा बताओ। सबस्ट्रेटम का मतलब होता है कि जिससे कोई चीज अटैच हो रही हो। जैसे ये पेन है, ये अटैच है किससे? मेरे हाथ से, मेरे पाम पे अटैच है। तो ये मेरा पाम क्या हुआ? सबस्ट्रेटम हुआ। मैं किससे अटैच हूं? नीचे की तरफ क्या है? जमीन है। तो जमीन मेरे लिए क्या हुआ? सबस्ट्रेटम हुआ। अलगी पानी पे है तो उसके लिए सबस्ट्रेटम क्या हुआ? पानी हो गया, ठीक है। तो सबस्ट्रेटम मतलब होता है जिससे अटैच हो। तो सब attach by a hold fast, यानी ये this is hold fast and has a stalk या stipe and leaf like photosynthetic part, जिसे हम लोग फ्रॉन्ड या लैमिना कहते हैं, ठीक है। इसने क्या कहा है? लीफ नहीं कहा है, इसने कहा है लीफ लाइक। आप ये मत कह लीजिएगा सर अभी आप कह रहे थे कि अलगी जो होता है वो थैलस होता है और अभी आप कह रहे हैं कि उसमें लीफ इस है होता है। मैंने लीफ नहीं कहा बेटा, लीफ लाइक बात हुई है, लीफ लाइक फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। एग्जाम्पल है इसमें सरगैसम। सरगैसम बेटा ये फ्री फ्लोटिंग अल्गा होता है, इसे also known as gulf weed, इसे हम लोग ऑल्सो गल्फ सी में पाया जाता है ज्यादातर, also known as gulf weed, okay. अच्छा नेक्स्ट है, नेक्स्ट अलगी है बेटा lamin-, laminaria, laminaria which is also called kelp, laminaria इसे केल्प भी कहते हैं, and also known as devil apron, also Known as devil apron. Next है इक्टोकार्पस है और नेक्स्ट एग्जाम्पल है डिक्टियोटा। देखिए एग्जाम्पल बेटा बहुत अच्छे तरीके से आप लोग याद रखिए, उसलिए मैं कह रहा हूं कि होगा क्या कि क्वेश्चन आ जाएगा इस तरीके से कि मान लो उसने एक ऑप्शन दे दिया कि Sargassum, Laminaria, Ectocarpus, Dictyota, Chara, Chlorella, Porphyridium, Batrachospermum, और कह दिया कि बताइए इसमें से कितने, मैं आठ अलगी का नाम लिया, उसमें कह दिया कि इनमें से कितने अलगी ऐसे हैं जो ब्राउन है या ब्राउन अलगी है। तो आपको एग्जाम्पल क्लियर होने चाहिए और इस तरह क्वेश्चन आए हुए हैं, कई बार आए हुए हैं, तो आपको बेटा क्लियर रहना चाहिए। अच्छा, ये कुछ डायग्राम दिए हुए हैं आपके एनसीईआरटी में, इसलिए आप इसको जरूर याद रखिएगा क्योंकि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन अब तो नीट में बहुत कॉमन हो गया है। तो सबसे पहले बेटा जो स्ट्रक्चर है वो लैमिनेरिया का है, अभी मैंने आपको बताया। फ्यूकस का है, ब्राउन अल्गा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इससे सवाल आया है। और ये डिक्टियोटा है, ठीक है, डिक्टियोटा की ये इस टाइप है जो नीचे वाला पार्ट है, और ये फ्रॉन्ड है जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, जो फोटोसिंथेटिक लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो अभी मैंने आपको बताया था वो ये है, ठीक है। अब नेक्स्ट और सबसे लास्ट में हम लोग चलते हैं, वो है रेड अलगी। ये है बेटा रेड अलगी। अच्छा, रेड अलगी की खास बात ये है, रेड अलगी की खास बात ये है कि ये, ये वार्मर एरियाज है, यानी जहां पे गर्म एरिया होते हैं, है ना, थोड़े से गर्म एरिया, या जैसे अब आप देखो ये मैक्सिमम पानी में पाई जाती है, और पानी में भी, भी कहां पाई जाती है, मरीन वाटर में पाई जाती है। अब देखो मरीन वाटर में क्योंकि जो आ, रोशनी, जो सनलाइट पड़ती है वो सरफेस पे पड़ती है, नीचे तक तो पड़ती नहीं है, तो या जो गर्म पोर्शन होता है या ऊपर सरफेस पे होता है या एकदम नीचे की तरफ होता है, तो वो दोनों जगह पाई जाती है। वार्मर एरियाज कहां कहां पाई जाती है, या ओशन के सबसे नीचे की तरफ या सरफेस पे, दोनों, क्योंकि वहां पे गर्म एरिया होता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, mostly found in marine, marine होती है, लेकिन कुछ अलगी, अलगी, कुछ रेड अलगी ऐसे भी होते हैं जो कहां पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, जैसे बट्राकोस्पर्मम। नेक्स्ट है बेटा बट्राको, बट्राकोस्पर्मम जो कि ब्लू कलर्ड अलगा होता है। देखो ये बहुत खास बात है क्योंकि मैं रेड अलगी की बात कर रहा हूं, यानी वो रेड होनी चाहिए, लेकिन ये एक ऐसा है जिसके बट्राकोस्पर्मम के लिए दो खास बात हो गई। एक तो क्या, ये फ्रेश वाटर में पाया जा रहा है, क्योंकि ज्यादातर रेड अलगी क्या होते हैं, ज्यादातर रेड अलगी बेटा मरीन होते हैं, लेकिन ये ऐसा होता है जो फ्रेश वाटर में होता है, प्लस ये रेड ना होके ब्लू कलर होता है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या, and Porphyridium is found in land, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि मैक्सिमम क्या होते हैं, ये फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, तो उसमें लेकिन कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जो जो लैंड्स पे पाए जाते हैं। अच्छा, पॉर्फिडियम की बेटा एक बात और बता दूं मैं, खास बात यह है, मैं यहां लिख दे रहा हूं, ये अकेला रेड अल्गा ऐसा है जो यूनिसेलुलर होता है, क्योंकि रेड अलगी सारे कैसे होते हैं, सारे मल्टी सेलुलर होते हैं, लेकिन सिर्फ ये ऐसा है जो यूनिसेलुलर होता है। Only red alga, only red alga which is unicellular, okay, only red alga which is unicellular. आगे देखते हैं, अब इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नॉन मोटाइल गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नॉन मोटाइल गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है, मैक्सिमम जो है वो ऊगैमस होता है। अब देखो याद रखो तुम लोग, ग्रीन अलगी में जाओ तो आइसो, एन आइसो, ऊगैमस तीनों पाया जाता है। ब्राउन अलगी में आप आइए तो वहां पर भी आइसो, एन आइसो एंड ऊगैमस यानी तीनों तरह का पाया जाता है। लेकिन जब आप रेड अलगी में आएंगे बेटा तो वहां पर सिर्फ कैसा होता है, सिर्फ और सिर्फ ऊगैमस टाइप का होता है, सिर्फ और सिर्फ ऊगैमस टाइप का होता है। अच्छा, अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है बेटा इसमें? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है, फीमेल सेक्स ऑर्गन, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कैप्रोगोनिया कहते हैं, और मेल सेक्स ऑर्गन को हम लोग स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं। ये बात याद रखना तुम लोग, इस बात को याद रखना, क्योंकि ब्राउन अलगी में और ग्रीन अलगी में तो उसे एंथ्रीडियम और ओगोनियम कहते हैं, लेकिन रेड अलगी में फीमेल सेक्स ऑर्गन को कैप्रोगोनिया कहते हैं और मेल सेक्स ऑर्गन को स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं। ठीक है, नॉन मोटाइल स्पोर यानी asexual reproductive spore non motile spore होता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज है, आ, जो, आ, रेड अल्गा बनाता है उसे अगर अगर कहते हैं, है ना, अगर अगर कहते हैं। कभी आप लोग, आप लोग इलेवन ट्वेल्थ में भी अगर एक्सपेरिमेंट आपके स्कूल में होगा या आप लोग जब कॉलेज में जाएंगे तो आप लोग देखेंगे कि जब आप बैक्टीरिया का कल्चर करते हैं ना, कल्चर करते हैं तो बैक्टीरिया के कल्चर के लिए एक केमिकल चाहिए होता है जिस पे ऊपर बैक्टीरिया आराम से ग्रो कर सकता है। उस केमिकल को बेटा हम लोग अगर अगर कहते हैं, है ना, अगार कहते हैं, अगर अगर कहते हैं। तो ये एक तरह का कल्चर मीडिया होता है, ये एक तरह का कल्चर मीडिया होता है बैक्टीरिया के लिए। ठीक है बेटा, तो अगर अगर जो होता है ये एक तरह का कल्चर मीडियम होता है बैक्टीरिया के लिए, and it is obtained from red algae. ये कहां से मिलता है? रेड अलगी से मिलता है। जैसे जिलीडियम है, गिगार्टिना है, ग्रेसिलेरिया है, ये सारे क्या होते हैं? ये रेड अल्गा है। ये अलग-अलग तरह के बेटा रेड अल्गा होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इन तीनों को हम लोग मिला के कहते हैं three G algae, three G, Gelidium, Gelidium, Gracilaria and Gigartina, इन तीनों को हम लोग मिला के बेटा थ्री जी अलगी कहते हैं। और ये कहाँ, ये क्या, क्या, कौन सा केमिकल ये रिलीज करते हैं? ये अगर अगर बनाते हैं, जो कि इस, जिसका दो इंपॉर्टेंस है। अभी मैं एक इंपॉर्टेंस आप लोगों को आगे बताऊंगा।
एक इंपॉर्टेंस तो बेटा ये कल्चर मीडियम होता है किसके लिए, बैक्टीरिया के लिए, और दूसरा ये आइसक्रीम है, जेलीज है, उन चीजों को सॉलिडिफाई करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। आगे देखते हैं हम लोग। देखो बेटा, अब यहां पर मैंने दो आपके सामने दो रेड अलगे का डायग्राम बनाया, एक पॉर्फिर-, पॉर्फायरा है और एक पॉलीसिफोनिया है। ये सब एग्जाम्पल याद रखिएगा, इतना ज्यादा कंफ्यूज हो करता है ये सब चीजें कि अभी तो आप लोगों को बहुत आसान लग रहा है, लेकिन जब आप इससे क्वेश्चन लगाएंगे ना तब बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इसलिए इसको बेटा अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो पॉर्फायरा, ये पॉर्फायरा का डायग्राम मैंने दिखाया और ये आपका पॉलीसिफोनिया जो कि क्या होते हैं, रेड अलगे होती है। अब आगे आ जाइए, अब नेक्स्ट है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ अलगी। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए, दो नंबर में तीन नंबर में जरूर पूछा जाता है, आपके जरूर पूछा जाता है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस अलगा का बताइए। और जो बच्चे बेटा कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत से क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। अब देखिए आप लोग, तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ अल्गा में पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट हमारा है half of the total CO2 fixation on earth is carried out by alga through photosynthesis. ठीक है, जो फोटोसिंथेसिस, जैसे पता अलगी है फोटोसिंथेसिस करेगी क्योंकि इसके पास क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोफिल होता है, तो लिहाजा ये फोटोसिंथेसिस करेगी। तो सब ज्यादातर जो CO2 fixation यानी यहाँ पे दिया है, ये एनसीईआरटी का आपका पॉइंट है, हाफ ऑफ the पूरी दुनिया में जितना भी CO2 का फिक्सेशन हो रहा है, अरे भाई CO2 का फिक्सेशन होगा ना, फोटोसिंथेसिस की इक्वेशन क्या होती है, six CO two plus twelve H two O, भाई यही तो इक्वेशन होती है, है ना, यही तो इक्वेशन होती है, तभी तो ये C six H twelve O six बनाता है plus six O two release करता है, यही तो होती है, बोलो यही तो होती है ना बेटा। तो ये ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है ना फोटोसिंथेसिस में, तो फिक्सेशन हो रहा है ना CO2 का, तो लगभग आधा फिक्सेशन कौन करता है, अलगी करता है, ठीक है, अलगा करता है। नेक्स्ट पॉरफायरा, लैमिनेरिया, सरगैसम, ये तीनों मैरीन अलगा होते हैं और ये खाने के यूज एज अ फूड। अब देखो इसमें पॉरफायरा जो है ये बेटा रेड अलगी है, ये सब लिख लो, बहुत काम की बातें हैं, सब देखना तुम लोग लास्ट ईयर के, तुम लोग नीट का क्वेश्चन लगाओ लास्ट ईयर के, इसमें तुम लोग को इस तरह क्वेश्चन मिलेंगे। और लैमिनेरिया और सरगैसम जो होता है ये ब्राउन अलगा होता है, ठीक है, ये ब्राउन अलगा होता है। अच्छा नेक्स्ट, जो लैमिनेरिया होता है it contain a lot of iodine. इसमें हाँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि लैमिनेरिया में ना आयोडीन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, और जाहिर सी बात है आयोडीन की अगर मात्रा ज्यादा है तो आपको ये बात पता है बेटा कि आयोडीन बहुत जरूरी होता है थायराइड ग्लैंड के लिए। थायराइड ग्लैंड की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए, थायराइड ग्लैंड की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए आयोडीन बहुत जरूरी होता है। ठीक है, बात समझ आ गई? चलो, तो ये इंपॉर्टेंट है। ला-, लैमिनेरिया में आयोडीन होता है जिसकी वजह से, अ, essential for normal functioning of, for normal functioning of thyroid gland. Okay, अच्छा नेक्स्ट देखते हैं। अभी मैंने बेटा आप लोगों को बता दिया अगार अगार, अभी मैंने बताया है कि रेड अलगी से मिलता है, ग्र-, अ, जिलीडियम, ग्रेसिलेरिया, गिगार्टिना, ये तीन रेड अलगी है, इसी से मिलता है। इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, इसे टिक कर लो तुम लोग। तो रेड अलगी किस चीज के लिए, एक तो ये कल्चर मीडियम होता है बैक्टीरिया के लिए, अभी मैंने आप लोगों को बताया, और दूसरा किस चीज के लिए, ये चीजों को सॉलिडिफाई करते हैं, है ना। Is used in the manufacture of ice cream jellies. क्यों कर, क्यों ये इस्तेमाल होती है आइसक्रीम और जेलीज में? टू चीजों को सॉलिडिफाई करने के लिए, ठीक है, चीजों को सॉलिडिफाई करने के लिए। नेक्स्ट बेटा है कैराजीन, है ना, कैराजीन ये एक तरह का रेड अल्गा हो, से मिलता है ये केमिकल। एंड एल्गिनिक एसिड ये ब्राउन अलगी से, है ना, कैराजीन ये रेड अलगी से मिलता है। असल में एक रेड अल्गा होता, मैं ये लिख दे रहा हूं, कॉन्ड्रस क्रिस्पस, ठीक है, कॉन्ड्रस क्रिस्पस ये एक रेड अल्गा होता है, उससे ये निकलता है कॉन्ड्रस क्रिस्पस। इसे हम लोग आयरिश मॉस भी कहते हैं, आयरिश मॉस। तो कैराजीन या रेड अलगी, अ, कैराजीन जो एक केमिकल है, एंड एल्गिनिक एसिड या एल्जिनेट्स, ये भी ब्राउन अलगी से मिलता है, is obtained from, देखो कैराजीन ये रेड अलगी हो गया, एल्जिनिक एसिड या एल्जिनेट कहां से मिलता है, लैमिनेरिया, फ्यूकस और मैक्रोसिस्टिस, ये तीनों कैसे होते हैं, ब्राउन अल्गा। ये रेड अल्गा से और ये ब्राउन अल्गा से। किस चीज के लिए, ये is use as a water holding substances, ये वाटर होल्डिंग सब्सटेंसेस की तरह इस्तेमाल होता है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं बेटा। अब मैंने आप लोगों को बता दिए थे क्लोरेला की बहुत ज्यादा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, क्लोरेला और एसिटेबुलेरिया दोनों की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, economic impo-, sorry, economic importance, research purpose से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। एसिटेबुलेरिया को हैमरलिंग ने इस्तेमाल किया था और, अ, जेनेटिक एक्सपेरिमेंट पे, और क्लोरेला को कैल्विन ने इस्तेमाल किया था अपनी सी थ्री साइकिल के लिए, और यूज्ड इन रिसर्च पर्पस। ठीक है बेटा, is used in research purpose.
तो क्लोरेला मैंने आपको बता दिया बेटा ग्रीन अल्गा होता है और ये जो स्पेस ट्रैवलर्स होते हैं, स्पेस ट्रैवलर्स वो इनका इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए क्लोरेला को स्पेस अलगी भी कहते हैं। ये बात याद रखिएगा बेटा, क्वेश्चन पूछा गया है कई बार। इसे स्पेस अलगी भी कहते हैं, ठीक है, अलगी भी कहते हैं। नेक्स्ट है Nitella which is a brown algae is used in control of mosquito. ये जो, अ, मॉस्किटो के कंट्रोल में भी इस्तेमाल किया जाता है। लास्ट पॉइंट है कि being photosynthetic they increase dissolved oxygen in their environment which is essential for respiration of aquatic organism. ठीक है, तो ये बेटा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हो गया। यहां तक आप लोग इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बहुत अच्छे तरीके से याद रखिएगा, बोर्ड के स्टूडेंट्स भी उसमें काफी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है बेटा, तो इस वीडियो में हमने डिटेल में आपसे डिस्कशन कर लिया कि अलगा क्या होता है, कितनी उसमें रिप्रोडक्शन कैसे होता है, कितनी तरह के उसके क्लासेस होते हैं, डिफरेंट ग्रुप्स क्या होते हैं, ये सारी बातें हम लोगों ने बहुत डिटेल में डिस्कशन कर लिया। अब नेक्स्ट वीडियो में बेटा हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ब्रायोफाइटा क्या होता है। अभी इस चैप्टर में हमने सिर्फ दो वी-, दो क्लास डिस्कस किया है, दो, अ, वीडियो बनाया है, एक क्लासिफिकेशन की होगी और एक ही अलगी की। अब नेक्स्ट बेटा हम लोग डिस्कस करेंगे, अ, डिटेल में, अ, कि ब्रायोफाइटा क्या होता है, उसके बाद फिर टेरिडोफाइटा, फिर जिम्नोस्पर्म, और सबसे लास्ट में एक टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे, वो होगा ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। ठीक है बेटा, thank you for watching my video.